क्या है गुलाबी कंवल है।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं YouLikeElectronics। और दोस्तों यहाँ पे जो आप दो Module देख सकते हैं, मैंने एग्जांपल के लिए मैंने दो ही Module रखा है। ऐसे तो बहुत सारे Module आते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे दो ही Module को रखा है ताकि मैं आपको समझा सकूँ अच्छे से। तो ये जो Module है दोस्तों, इसको जब हम यूज करते हैं तो एक हमारा प्रॉब्लम होता है साउंड का, जिसमें साउंड कम ही ज़्यादा करने के लिए आपको बटन से ही कंट्रोल करना पड़ता है। आपको इसमें कोई potentiometer नहीं मिलता है। जैसे कि यहाँ पे एक ट्रॉली का यहाँ पे मेरे पास एक बोर्ड है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसमें क्या है कि साउंड को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे potentiometer लगाया गया है। इससे ये फ़ायदा होता है दोस्तों कि अगर आप चाहे तो जल्दबाजी में भी जो है इसका साउंड कम या ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन इस Module में ऐसा नहीं होता है। इसमें बटन से ही आपको कंट्रोल करना होता है। जैसे मान लीजिए सॉन्ग चल रहा है और अचानक चाहते हो कि आप पूरा Volume को कम कर दे, तो उस कंडीशन में आपको थोड़ा सा जो है डिले ज़रूर यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि बटन को प्रेस करने के बाद जो है धीरे धीरे वो आपका साउंड कम होगा। इसी को देखते हुए मैंने दोस्तों यहाँ पे मैंने सोचा कि इसमें क्यों ना हम एक potentiometer लगा दे, जो कि कुछ इस प्रकार का यहाँ पे अगर हम लगाएंगे, ये सिंगल चैनल का है तो मैं सिंगल चैनल वाला यूज करूँगा, अगर डुअल चैनल का है तो मैं डुअल चैनल वाला यूज करूँगा। इसीलिए मैंने सोचा कि यहाँ पे एक potentiometer लगा दिया जाए, जो कि साउंड तो यहाँ से भी आएगा, लेकिन इसका कंट्रोल जो हम यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ से भी कर सकते हो और यहाँ से भी कर सकते हो, लेकिन ये जो रहेगा दोस्तों तो इससे काफ़ी बेटर होगा। तो इसी potentiometer को हम इस Module में जो है लगाकर चेक करेंगे कि ये जो फंक्शन है दोस्तों हमारा किस प्रकार से काम करता है और इसको लगाने के बाद ये अच्छा से काम करेगा कि नहीं करेगा, ये भी आपको मैं बताऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पे आइए इसको साइड में रखते हैं और जिस Module में आपको लगाना है उसमें आपको थोड़ा modify करने के लिए ये जानना होगा दोस्तों कि इसमें ऑडियो आउटपुट कहाँ से हो रहा है इस मेन आईसी से, और इनपुट कहाँ पे हो रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है कि ये जो आईसी है मेन आईसी, तो इसका जो डाटा शीट है आपको गूगल पे बहुत ही कम देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे साउंड आईसी का डाटा जो है गूगल पे आपको मिल जाएगा। तो ये जो मेन आईसी है इसका डाटा नहीं देखना है, ये साउंड आईसी का डाटा देखना है कि इसमें ऑडियो इनपुट किस पिन पे हो रहा है। तो इस आईसी का जो नंबर है दोस्तों एच डबल ए दो हज़ार अठारह है और इसमें जो ऑडियो इनपुट होता है चार नंबर पिन में होता है। तो आईसी के फर्स्ट वाले पिन के पास में डॉट बना होता है, तो यहाँ पे डॉट बना हुआ है। पहला पिन यहाँ से स्टार्ट होता है, चार नंबर पिन हमारा यहाँ से होता है। तो उसमें क्या है दोस्तों कि कुछ पीएफ और कुछ रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पे जो है चार नंबर पिन में आप देख सकते हो, कुछ रेजिस्टेंस और कुछ पीएफ के थ्रू यहाँ पे ये जो प्रिंट है हमारा इस आईसी के इस वाले पिन पे आता है, ठीक है। जो लास्ट है इस साइड का जो लास्ट है इस पिन पे आता है। यहाँ से हमारा ऑडियो आउटपुट जाता है, यहाँ पे पीएफ और रेजिस्टेंस के थ्रू इसमें इनपुट होता है, ठीक है। तो यहाँ से तो पता चल गया कि हमारा जो है आउट यहाँ से हो रहा है और इनपुट यहाँ से हो रहा है, ठीक है। अगर आपका ऑडियो आईसी का इनपुट पता चल जाता है तो उसको ट्रैक करते हुए मेन आईसी का आउटपुट भी खोज सकते हो। तो यहाँ से तो पता चल गया कि ऑडियो इनपुट यहाँ पे हो रहा है और इस आईसी से आउटपुट कहाँ से हो रहा है, ये आपको फाइंड कर लेना है। उसके बाद तो potentiometer लगाना दोस्तों बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों ये वाला potentiometer यूज कर रहा हूँ। ये कुछ पुराना potentiometer है इसलिए मैं इसको यूज नहीं कर रहा हूँ। अगर आपके पास ऐसा है तो आप यूज कर सकते हो। अगर potentiometer की वैल्यू की बात करें तो आप पचास के और सैंतालीस के भी यूज कर सकते हो। अगर वो दोनों भी नहीं है तो आप सौ के भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मैं पचास के का जो ये तीन पिन वाला potentiometer है जो होम थिएटर को बेस कंट्रोल करने के लिए होता है, उसी को मैं यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या है दोस्तों कि ये छोटा-छोटा एस एम डी कंपोनेंट लगा हुआ है। तो इसमें क्या है कि अगर हम किसी एक पी एफ को हटा देंगे तो यहाँ से हमारा दो वायर निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक पी एफ को यहाँ से हटा लूँगा। ये जो पी एफ देख सकते हो यहाँ पे मैंने हटा लिया है। यहाँ पे मैंने पी एफ को जो हटाया है तो दो पॉइंट हमारा यहाँ से निकल जाता है। तो मैं यहाँ से दो वायर को निकाल लेता हूँ। यहाँ पे मैंने जो पीएफ हटाया था उसके दोनों पॉइंट में मैंने दो वायर निकाल लिया है। और ये जो हमारा वायर है ग्रीन कलर का, ये हमारा खाली है, तो इसको हम ग्राउंड में कनेक्शन कर देंगे। ये जो आप प्रिंट देख सकते हो यहाँ पर मैं कर दूंगा। तो potentiometer में ग्राउंड भी होता है, तो यहाँ पे ये बॉडी हमारा ग्राउंड है, मैं इसके साथ कनेक्शन कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे potentiometer के लिए तीन वायर हमारा जो है निकल गया है। तो इसका कनेक्शन हम अब किस प्रकार से करेंगे, तो जो ऑरेंज कलर का वायर आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा आता है इस आईसी से, ठीक है। इस आईसी से आउट होकर यहाँ पे एक पीएफ के थ्रू और रेजिस्टेंस के थ्रू चार नंबर पिन में हमारा जाता है। तो वहाँ पर मैंने पीएफ को हटा दिया है क्योंकि आगे सेक्शन में और पीएफ लगा हुआ है। Potentiometer को कुछ इस प्रकार से अगर पकड़ते हैं तो पहला नंबर पिन हमारा जो है इनपुट का होता है, बीच वाला आउटपुट होता है, तीसरा हमारा ग्राउंड होता है। तो सबसे पहले हम इनपुट देंगे। इनपुट कौन सा देना है, इस आईसी से जो आउटपुट जाता है पिन हमारा ऑरेंज कलर वाला है, ठीक है। ये जो हमारा ऑरेंज कलर है उसको हम इस potentiometer के इनपुट वाले पिन पे सोल्ड कर देंगे, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद येलो कलर वाला वायर जो है हमारा चार नंबर पिन में जाता है। तो चार नंबर पिन हमारा दोस्तों येलो कलर का है, तो यहाँ पे बीच वाला जो पिन है हमारा ये आउटपुट करता है। तो यहाँ पे जो इनपुट होगा तो उसको कंट्रोल करेगा और ये आउटपुट करके इस आईसी के चार नंबर पिन पे जाएगा। और यहाँ पे ये जो हमारा ग्रीन कलर का है ये तो हमारा ग्राउंड का है, तो इसको इजीली हम यहाँ पे इसके तीन नंबर पिन पे हम कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। इस प्रकार से मैंने कर दिया है। अब आइए देखते हैं कि ये हमारा potentiometer किस प्रकार से काम करता है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे जो है स्पीकर और बैटरी का कनेक्शन कर लेता हूँ। उसके बाद हम देखेंगे कि ये जो हमारा potentiometer है इसमें किस प्रकार से काम करता है। दोस्तों आप यहाँ पे अगर इस प्रकार से सोल्डिंग करते हो तो यहाँ पे ग्लू गन से या किसी भी ग्लू से इसको चिपका दे, क्योंकि यहाँ पे जो प्रिंट है इसका बहुत ही पतला है और वायर जो है थोड़ा टाइट है, तो इससे क्या होता है कि प्रिंट उखड़ने का डर रहता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे किसी चीज़ से इसको चिपका लें। अब मैं यहाँ पे बैटरी का कनेक्शन कर लेता हूँ और स्पीकर का कनेक्शन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने कर लिया है, यहाँ पे स्पीकर है। अब मैं इसको ऑन करता हूँ, ठीक है।
Mode. P F M mode.
ये अभी हमारा एफएम मोड पे है। दोस्तों ये हमारा जो potentiometer है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है। मैं यहाँ पे आपको देखिए रोटेट करके पूरा लाइव दिखा रहा हूँ। यहाँ से भी आप साउंड को कम या ज़्यादा कर सकते हो। मैं यहाँ पे फुल कर लेता हूँ। ये फुल हो चुका है। तो आइए अब हम इसमें सॉन्ग को प्ले करके और साउंड को यहाँ से कंट्रोल करके देखते हैं। यहाँ पर मैंने यूएसबी को लगा दिया है।
Play by USB drive.
तो दोस्तों ये वाला जो potentiometer इसमें काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने Module में जो है potentiometer का connection कर सकते हो। और ये हमारा सिंगल चैनल का है, इसलिए मैंने सिंगल चैनल का लगाया है। ये डुअल चैनल का है तो इसमें डुअल चैनल का potentiometer लगेगा। अगर आप चाहते हो कि मैं इसके साथ potentiometer लगाऊँ तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं इसके ऊपर जो है ज़रूर वीडियो बना दूंगा।
तो आपने देखा कि मैंने किस प्रकार से इसमें potentiometer लगाया है और ये काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है, किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार से आप जो है Module में potentiometer लगा सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।